Hello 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 कैसे है guys and girls हूप मज़े में fit fine मैं आपको हुशामदित कहता हूँ आपके पहले video tutorial में जो के HTML5 और CSS3 का हिस्सा है आप में से बहुत से लोगों ने HTML का नाम सुना होगा HTML stands for Hypertext Markup Language और HTML5 का मतलब है कि this is the fifth version पांच्वों version है HTML5 का और इसके साथ ही हम CSS3 यानि के cascading style sheets के बारे में बात करेंगे इन tutorials में और pages develop करेंगे हमारी बागी videos ज्यादा practical होंगी जिसमें हम code type करना सिखेंगे और pages को test करना सिखेंगे और pages को upload करना सिखेंगे और बाकी different काम करना सिखेंगे लेकिन क्योंकि ये हमारा पहला video tutorial है तो इसमें मैं आपको थोरा से introduction HTML का देना चाहूंगा थोरा से introduction HTML5 का देना चाहूंगा और उसके साथ साथ हम CSS3 के बारे में बात करेंगे इसके अलावा इस video tutorial में मैं आपको बताऊंगा के हमें HTML5 और CSS3 documents बनाने के लिए किन softwares की जरूरत होती है तो HTML जैसे के हमें पता है stands for hypertext markup language ये internet का core technology है बहुत सी बलके तमाम के तमाम website's HTML use करती है और HTML 1990 में इसका version 1 introduced किया गया था आजकल जो HTML का version हम use करते हैं वो 4.1 है जो के 1997 में introduced किया गया था तो ये बहुत ही हैरत अंगेस बात है के पिछले 15-16 साल से कोई HTML 5, HTML 4 के बाद HTML का नया version नहीं introduced किया गया था ऐसी बात नहीं है के कोई develop में नहीं होई थी worldwide consortium W3C worldwide web consortium जो है उसने xhtml 1.0 introduce किया था जो के HTML के मुकाबले में ज्यादा strict rules को follow करता था लेकिन developers और browser community और browser development companies ने उसको ज्यादा follow नहीं किया तो इसलिए कुछ browser companies ने मसलन Microsoft मसलन Apple Google Mozilla इनने एक group बनाया और उनने बहुत सी websites का visit किया और देखा कि वो किस किसम का HTML code यूज करती है और उसकी base के उपर HTML5 को introduce किया गया है HTML5 अगर आप HTML से वाकिफ हैं तो आपको यह नोट करेंगे कि HTML5 में बहुत ज्यादा नए code tags introduce किया गया है मसलन header navigation के लिए nav और news के section के लिए aside main section के लिए section article footer के लिए footer का tag introduce किया गया है इसके अलावा क्यूंकि आज कर जो web है वो audio और video पे जादा चा रहा है तो इसके लिए बहुत से असान tags introduce किये गए हैं जिसमें audio का tag है video का tag है जिससे हम बहुत असानी से अपने pages और websites के अंदर audio और video को introduce कर सकते हैं इसके अलावा forms validation के लिए बहुत असानी की गई है जिसके बारे में हम discussion करेंगे प्रैक्टिस करेंगे और pages develop करेंगे तो मैंने यह कह रहा था कि HTML documents बनाने के लिए हमें कोई खास किसम के software की ज़ूरत नहीं होती आपने सुना होगा कि कुछ लोग Dreamweaver में websites develop करते हैं कुछ लोग Visual Studio में websites develop करते हैं इसी तरह के different paid software available हैं और इसके अलावा open source software भी available हैं लेकिन web page बनाने के लिए हमें सेफ एक word editor की जरूरत होती है इसके साथ ही cascading style sheets की coding करने के लिए जो कि बहुत ही असान language है आपको उसी word editor की जरूरत होती है यह word editor आप notepad भी यूज कर सकते हैं अगर आप Microsoft Windows यूज कर रहे हैं तो लेकिन इसके अलावा जो word editor हम यूज करेंगे इस video tutorial में वह है notepad plus plus notepad plus plus बहुत ही अच्छा बेहतरीन word editor है जो के मुझे बहुत पसंद है और आपको भी पसंद आएगा यह आप simply download कर सकते हैं google पर search करके notepad plus plus कर लिखके आप search करेंगे तो यह आपको notepad plus plus dot org की website पर ले जाएगा वहाँ पर जाके आप download का button क्लिक करके इस software को download कर सकते हैं और इसकी installation काफी असान है और एक दफा install करने के बाद आपके सामने इस सांकी window open हो जाएगी बागी बाते बाद में और coding पहले तो हम अपना एक simple html 5 document बनाते हैं इस वकत जो है मैं थोड़ा से tags के बारे में introduction देना चाहूंगा और अगर आप ने पहले html में थोड़ा से development की हुई है तो शायद यह आपके लिए थोड़ी सी repetition होगी लेकिन इसके साथ साथ ही आहिस्ता आहिस्ता हम html 5 के नए tags के बारे में discussion शुरू करेंगे तो यहां पर में ख्याल से हम अपना पहला tutorial खतम करते हैं और मैं चाहूंगा कि आप इस video series का tutorial number two visit करें देखें और मैं आपसे promise करता हूँ कि next tutorial से हम ज्यादा programming करेंगे और कम बाते करेंगे तो बहुत बहुत thank you please इस video को like कीजिए और अगर आप कुछ comment करना चाहते हैं तो comment कीजिए और नीचे एक link दिया हुआ है मेरी website का जिसमें मैंने यह तमाम की तमाम बातें detail में discuss की हुई हैं उस link पे click click कीजिए उस link में हम इस video tutorial से related आप code भी देख सकेंगे और उससे use भी कर सकेंगे ओके जी बहुत बहुत thank you मिलते हैं break के बाद next tutorial में